क्या आपको पता है कि अगर आप किसी इंडेक्स फंड में इन्वेस्ट करते हैं तो आपके जो रिटर्न्स होंगे वो किसी रियल इंडेक्स से भी एक से डेढ़ परसेंट ज़्यादा होंगे। लेकिन ये कैसे पॉसिबल है? क्योंकि जो इंडेक्स बेस्ड फंड्स हैं वो तो इंडेक्स को ही फॉलो करेंगे ना। तो इसके पीछे रीज़न ये है कि जो इंडेक्स होता है ना, वो उसमें लिस्टेड जो स्टॉक्स हैं उनकी प्राइस बढ़ने से ही बढ़ता है। लेकिन जो उसमें लिस्टेड स्टॉक्स हैं वो डिविडेंड भी तो पे करते हैं, तो जो इंडेक्स है उसमें उनका डिविडेंड इंक्लूड नहीं होता है। लेकिन जो इंडेक्स फंड होते हैं वो उस डिविडेंड को दोबारा से ही इंडेक्स फंड में ही इन्वेस्ट कर देते हैं। तो इससे आप जो फंड में इन्वेस्ट करते हैं उसके साथ साथ डिविडेंड भी कंपाउंड होता है।